परितर हो मैं तो कोई धोल बजाए औरी धोल फोडे और जो भी गुल्लम करें हम क्या करते हैं अपनी बात बताता है में किताब खोलता है फट से इस लोगे आत करता है दो मिनिट पे अरे ये बवाल कभी खतम होगा ही नहीं कोई धोल बजाएगा कोई थोड़ा गाजर लेठ ह तो अपना काम करो इसलिए मैं कहूंगा पती को अपने करतब का पूरा पालन करना चाहिए घर के कले कलेस में उलजना नहीं चाहिए और पतनी को भी अपनी परतिभाव में निखार लाना चाहिए समस्यां कभी खतम नहीं होगी जिस दिन तुम खतम हो जाओगे उसी दिन समस्या खतम होगी समस्या है इसका मतलग तुम जिंदा होगी हाँ ऐसा करा बेटियों को भी चाहिए घर की उल्जुनों में मत फसे बिद्या ध्यन करें और आगे फालो करो विकास करो उची से उची कलाओं को सीखो केवल फैसन में भी मत फसे रहो अभी तो बालों का फैसन इतना चला है कि भगवान राम भी नहीं बचा पाएंगे किसकी खोपडिम पैदा हुई रगड़ी मार रहा हाँ अब तो फुरसों ने भी बालों में फैसन इस्टार्ट किया है वो चारों तरफ कटिंग करा देते हैं अब बीच में थोड़े बाल रखते हैं रूई जैसे उड़ते रहते हैं बाई पास रोड निकाला है कि इदर से उदर निकल जाओं बस बीच चौरा है मताना क्या लोग नाट की आदमी है अरे खोपडिम मैंड नहीं है बाल वाल में क्यों पड़ा हुआ है फालतु कटिंग करा रहा है ये बालों में भी दिमाग मत खर्च करिए ये सब जंजट है कुछ नहीं इनको बालों को कितना समालो ये बाल भी बहुत बेइमान है एक एक करके पक जाएंगे सफेद हो जाएंगे डेंट बेंट कितनी करो इनकी अंदर से फिर सफेद निकलेंगे और फिर ये जड़ना सुरू होंगे सब एक एक गिर जाएंगे और फिर जब मर जाओगे तो इन बालों में आग लगेगी सब जल जाएंगे अब ये जिन्दा में बाल तम को हैरान किये हैं ये कुछ नहीं बाल बाल जेओं तेओं कंगा मारो निकलो अपनी कलाओं को विक्सित करो भग्मान राम, भग्मान क्रश्न, शंत कबीर और स्वामी महावीर ये कितने महान थे आज उनका सरीर नहीं दिखता है फिर भी उनका नाम सब की जुमा पे रटा जाता है मीरा वाई का नाम याद किया जाता है तुम ऐसे से गुण पैदा करो कि मरने के बाद ही लोगों के दिलों में चिंदा बने रहो ये लड़कियां बहुत बुद्धिमान हैं और ये सारी लड़कियां कितना बालों को सेट करती है इधर जुकाना उधर मोड़ना ये बाल छोटे कर देना उसको लंबा कर देना अब बीच में थोड़े बाल फुला कर गुलगुबा बना देना अब क्या लफड़ा बनाती है कितनी कलाकार है वो लेकिन उसकी कला सब बालों में ही उलजी हुई है और खोपडी सकाम कहीं कुछ लेती नहीं है खोपडी सब खोपडी के बालों में लगा दिया है आरे इसमें मत फस आगे कुछ सोच तुझे कार लाना है कलक्टर बनना है यस्पी बनकर आना है आपसर बनना है तेरे को बहुत सुन्दर मकान बनाना है यह कान लपड़ा में फस रही तो है आज से बेटियां भी अपने आपको जागरू करेंगी सारा दिमाग अपनी योगिता को विक्सित करने में लगाईगे आप देखे जैसे हम हैं सिंपल कपड़े पहने हैं हमारे कपड़े कभी प्रेस नहीं किय जाते हैं प्रेस समझते ना लोहा दोआ लगाते कभी न है हम ऐसे अल्लम जल्लम पहन लेते हैं आपकोर पूरे वर्ट में 15 से 20 करोड लोग देखते हैं टीबी में और यूटूब में तीन करोड़ असी लाग के करीब लोग देखते हैं, कोई फैसन नहीं, कोई बालवाल दिखते नहीं हमारा, और कुछ नहीं अगड़ पगड़ बांदलो बस हो गया, चंदन लगा देता हूं थोड़ा सा, वो भी कोई सेटिंग से चंदन उंदन नहीं लगाता हूं कि लंबा टेणा तीन टाइप का हैं, बस बिंदी धरो, निकलो बाहर चंदन वंदर लपने मत पसो, प्रवचन करो चलके, पढ़ो लिखो, स्वध्धै करो, सांतर हो, खोसर हो, बवाल मत बनाओ, तो ऐसा जीवन बनाओ, ताकि तुम्हारा लाखो लोग दर्शन करे, लाखो लोग दर्शन करे, ये हीरोईन हीरो, इसका कौन, मरने के बाद एक भी हीरो हीरोईन की कोई याद नहीं करता है, और हीरो हीरोईन की मौत भी ठीक से हो नहीं पाती है, एक हीरोईन थी बताते हैं, वो दुबई में बाथरूम में डूब के मर गई, अरे समंदर पार बात्रूम में डूबने गई थी कि यह होश्यार नहीं मेरे को बताती मैं भी उसको तालाब बता देता इधर जा और फिर इतना तेरे अंदर घ्यान होता तो डूबने क्या जरूदत है हाँ आत्मत्य क्या काम है मौत तो अपने आपाएगी टाइम पर उसके लिए मरने के लिए प्रयास नहीं करना चाहिए कभी उबो डूबो मत घबराओ मत हिम्मत हारो मत प्राक्रमी रहो धैर रखो परेशान भी मत हुआ करो घर में कोई सामान की कमी हो संतोस कर लिया करो जो है उसमें एड़जेस्ट कर लिया करो सोर गुल मत मचाया करो कुछ तूट फूट हो गई हो गम खा लिया करो कुर्शी की एक टांग तूट जाए किसी गरीब को दे दिया करो तीन टांग सही है चौठी टांगों लगा लेगा काम चाला देगा दिवाली से पहले घर की सफाई करो जो फालतू सामान है निकाल के दान कर दिया करो घर का अस्थान खाली करो एक कबाड खाना सब कमरा घेर के बैठा है सामान पुराने गद्दे दान कर दो पुरानी रजाई दान कर दो दो-तीन दिन एक साड़ी पहना करो फिर नहीं ले आओ उसको दे दो लेडीज बहुत खोसा है पुरुष टेंसन में है कि रोध दान करेगी लपड़ा हमारे पर आएगा तुम पेंट दान कर दिया पर घर से पेंट पेंट कर जाओ उदर से अंडर वियर में आओ मैं अपने चपल दान कर देता हूँ वहां से नंगे पाऊँ आजाता हूँ ऐसा पचास बार कर चुका हूँ चादर वो अढ़ा हूँ उसको दान कर दिया उदर से ठंडिम ठेट उरते है दूसरी चादर ले ले लिए और दान की सक्ती इतनी सक्ती करण दानी था गरीबों का ख्याल रखो दीवाली आ रही है जो मिट्टी के दीपक बनते हैं उसको क्या बोलते हैं मिट्टी के दिया क्या बोलते हैं दिया है बस चलो ठेक निपट गया तो दिया तो आप मिट्टी के दिया खरीद लेना यह देहाती मांडल है और वो खरीद करके गरीब कुमारों के थोड़े से दिया बिक जाए तो उनके दिया खरीद कर तुम दीवाली मनाओगे और दिय कि प्राफिट से गरीब लोगों के घर में भी दिवाली हो जाएगी उनके खरीद लेना यह होस्यारिक बात बता रहा है अभी वेड़े संथ जी से बोला है अपने प्रवंधक पुशकर जी से कि कोटा अश्रम में दिवाली मनाएंगे ग्यारा सो दीपक खरीद लेना दिया व और साथ में ग्यारा सो दिया दस दुकानों से लाना सवसो ले आना वहां ग्यारा दुकान से ले आ सबका थोड़ा थोड़ा काम चल जाए जाए और जो दूसरों के लिए जीने की बात को सौचता है उसकी आयू भी बढ़ती है स्वास्त भी अच्छा रहता है वो दिमान रहता है प्रशन रहता है सरदियों में दो चार छे कंबल भी दान कर दिया को कोई देखो गरीब आत्मा अभी मैं गाड़ी से आ रहा था तो जिस चादर को मैं ओड़ता था गाड़ी में कभी ठंडी लगे तो मैंने देखा एक मात्मा जा रहा है वो गठरी पोठरी लाते विए दाड़ी और जटा और गंदा मात्मा तो मैं उसको बुलाया इदर आओ टोल टेक्स पर गाड़ी खड़ी हुई तो मेरी नजर उस पर गई बुलवा इदर आओ मात्मा जा अपने ड्राइवर साहिब से पूछा कि कोई चादर है क्या गरम चादर है बोले इसमें तो नहीं है गुड़ दे तो अपने का तो मेरी वाली दे दो बोले इसमें आपकी दो है कौन दे दू मैंने का जो अच्छी है वो दे दो सबसे अच्छी वाली तो इसको बुला कर टोल टेक्स वाले को बुलाया अपने का इसको चादर पकड़ एक तरम मैं पकड़ू दूसरे तो पकड़ बाबा को वढ़ा दे तो बाबा को उढ़ाया तो टोल टेक्स वाला क्या बुला माफ करना को देओ मैंने गल्ती किया जो आपकी गाड़ी रोका आप इतने महान है इस इतने गरीब बेक्ती को देखकर बुलाकर अपनी चादर उढ़ाती है हम टोल टेक्स नहीं लेंगे और छमा करो बस आप जाओ तो आपने का तूने रोका तभी तो इनको दे पाए है रोकता नहीं तो पुन्न कहाँ सोता सट से निकल जाते पुन्न का भल बहुत होता है और मैं पतियों से भी कहूंगा आप संकल्ब लीजिए कि अपनी बतनी को चार दिन के बाद नई साड़ी पहनाईए हाँ और तुम पुरानी दान करो दीखी आपकी अंदर इती शामर्थ पैदा होगी चार नहीं तुम चालिस साड़ी इनको पहना दोगे कंजूसी छोड़ो लालत छोड़ो लोब छोड़ो और मन को सेवा के रास्ते पर मोड़ो और फिर देखो अपना दिल भक्ती से जोड़ो आपके पास अंबार लग जाएगे कुछ कम नहीं होगा डिश्टिक फरुखावाद उत्तर परदेश गंगा के किनारे एक बहु अपने ससुराल में आई फश्ट दिल सत्य घटना है जुट्टी बात नहीं पता भी लगा सकते है तो उस बहु को एक बहुत अच्छी साल उड़ाया था किसी बहुत कीमती अमीर घर के लोग थे हो तो कोई गरीब घर की महिला पाउँ छूने के लिए आई मिलने के लिए आई तो उस बहु ने वो साल उतार करके उस गरीब महिला को उड़ा दिया तो सासु ने बहुत डाटा सासु ने का इतनी कीमती साल थी उसको क्यों उड़ा दिया तो उस बहु ने कुछ नहीं कहा अपने पिता जी को फोन किया कि पिता जी बहुत कंजूस के घर में मेरी साधी कर दिया अपने मैंने एक साल गरीब महिला को दे दिया तो सासू ने बहुत डाट लगई और मना किया तो उसके पिता ने कहा वेटी रात भर इंतजार करो सुबह मैं आता हूँ सुबह उस लड़की का बाप एक ट्रक गरम साल और शाड़ी और कंबल लेकर आया एक ट्रक अद्वार पर लगा दिया और उसकी सासू से कहा कि मेरी बहु को कभी मेरी बेटी को कभी रोकना मत जितना दान देना चाहे उतना करने दो एक ट्रक सामान समालो अगले मैनम फिल ला दूगा तो सासू के होस उड़ गे कि ये बहु भी दानी है इसका बाप तो उससे ज़्यादा महादानी है तो सासू ने एक हपते में ही घर की चाभी दे दी उस बहु को कि अब तू ही मालिक बन तेरा मामला कुछ ऐसा लगता है लच्छिमी अवतार है तू उस बहु ने घर समहला क्या किया गंगा की किनारे एक आश्रम बनवाया कम से कम पाँच क्रोड का आश्रम बनवाया सब सादू संत आगंतों के लिए फ्री शेवा हर महिने वहां कोई कथा भागवत प्रबचन होता है मैं वहां गया हूँ देखा हूँ इसी साल गया था और वो लड़की उसने का हर फिल्ड में नाम कमाना चाहिए काम करना चाहिए तो बिजनेस में उसने काम करवाया तो करीब करीब 20-25 जिलो में उनकी दूद डेरी का दूद गी मक्षन मलाई वो सब विकता है और उनके पास में लखनव में फरुखाबाद में बड़े बड़े विद्यालाई है 40-50 उसी बहु ने डबलब करवाया और वो स्वेमिस में जिला पंचात अधच है उसका नाम मिथलेश कुमारी है मिथलेश कुमारी जिला पंचात अधच है और वो बोल रही है कि अभी हमको बहुत सेवा करना है कोई गरीब हो उसको मदद करना है बहुत सेवा करती है आप जब सेवा करोगे न ये कुद्रात ये प्रकरती ये तुम्हारी सेवा में जुट जाती है इसलिए उदार बनो जो भी थोड़े से थोड़ा जादस जादा बन सके सेवा परोबकार करो कहें कविर कुछ उद्दम कीजे आप खाए और को दीजे खुद खाईए और दूसरों को भी खिलाईए आप सभी का जीवन मंगल में हो ध्रम तूटे आपका भूत प्रेत चुलेल मरही मसान का और गंदी आदते छोटे सुद्ध बुद्ध सुरूप तुम आत्मा हो तुमारे अंदर कोई गंदगी नहीं है तुम इन गंदी आदतों में पढ़कर के दुखी होते हो टेंसन और चिंता दूर हो आपकी क्योंकि आत्मा का यहां से किसी से रिस्ता नहीं है आत्मा सुतंत्र है वो सब छोड़ कर चल देता है तो किसकी टेंसन करते हो चालिस साल की उमर के लिए इतना परेशान मत को ये जो है उसका आनंद लीजिए जो नहीं है मेहनत करके प्राप्त कीजिए जो प्राप्त नहीं हो रहा है उसका त्याग कीजिए जो प्राप्त हो चुका है और खो गया है उसको भी भूल जाईए और जो मिला है उसमें प्रसनता पुर्वक जिन्दगी बिता लीजिए यही जीने की खला सिखिए अब एक सवाला और बचा है क्या है और कहां से प्रशन की अथवे ने हैं चलो तुम सब भूल गए जिसकी बुद्धी यथा योग नहीं है और जिसकी भौना यथा योग नहीं है और जिसके अंदर भावना है ही नहीं, भाव ही नहीं, तो कृष्ण कहते अरजुन, उसको सांती कैसे मिल सकती है, और जिसको सांती नहीं मिलती है, उसको सुक कहा मिलेगा, कुता सुक हम, उसको सुक नहीं मिलेगा, इसलिए यथा योग भावना रखी, यथा योग का मतलब, पिता के प्रती क्या भावना होनी चाहिए, वही भावना रखिए, मा के प्रती कैसी भावना हमारी होनी चाहिए, वही रखिए, पतनी के प्रती क्या भावना रखना चाहिए, पती के प्रती क्या रखना चाहिए, गुरू के प्रती, सिछक के प्रती, विद्यार्थी के प्रत जब भावनाएं बिगड़ती हैं तो करम बिगड़ते हैं जब करम बिगड़ते हैं पुरा सिस्टम बिगड़ता है भागी बिगड़ता है इसलिए भावना का पूरा खेल है अपनी भावना को ये था योग बनाईए जिस किसी के परती जैसी भावना उचित है वही भावना दुर भाउना भी मत किजिए और भाउना हीन भी मत बनिए तो आपको सांती मिलेगी और जिसके दिल में सांती है उसी को सुख प्राप्त होता है आपका जीवन सुखी होगा